प्यारे बच्चों, स्वागत है Ramadan Tutorial में। सुबह के साढ़े दस बज रहे हैं, वक्त है madhyamik के latestupdate जानने का। madhyamik एग्जामिनेशन कैंसिल के चांसेस और बढ़ गए हैं। क्यों? मैं दो पॉइंट से कवर करने वाला हूं इसे। पहला कि जो हमारे स्कूल्स है उनको सेफ होम में कन्वर्ट किया जा रहा है। सेकेंड, आपको यूनिफॉर्मिटी के लॉ के बारे में मैंने कल बताया था, उस लॉ के बारे में बहुत लोगों को क्लियरिटी नहीं हुई है, उसे भी एक्सप्लेन कर दूंगा। इन दोनों वजहों से आप देख सकते हैं कि एग्जाम cancellation के चांसेस और बढ़ जाते हैं और मैं तो उम्मीद कर रहा हूं कि एग्जामिनेशन cancellation के न्यूज़ अब बहुत जल्दी आने वाले हैं। थंबनेल में आप लोगों ने ऑलरेडी देख लिया है। मैं इन दोनों पॉइंट्स को डिस्कस करूंगा, लेकिन साथ ही साथ एक और पॉइंट मैं आपको बता दूं, एक वेन्यू सेक्रेटरी को लेटर लिखा गया है जो कि बहुत बुरी तरीके से रेगुलेट हो रहा है और बच्चे कंफ्यूजन में हैं। मैं इस मिथ को भी क्लियर करूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं डिस्कशन हमारा। इससे पहले कि मैं डिस्कशन स्टार्ट करूं, सबसे पहले पॉइंट को मैं कवर करता हूं। पॉइंट ये था कि जो सेफ होम में कन्वर्ट किया गया है, इस जो भी मैं बात कह रहा हूं इसके लिए एक वीडियो रेफरेंस है, प्लीज़ इस वीडियो रेफरेंस को कंप्लीट कीजिए। डेढ़ मिनट का वीडियो है, इसे कंप्लीट करने के बाद मैं आपको इस ये सारी चीज़ें हिंदी में समझाता हूँ।
করোনা পরিস্থিতিতে রাজ্যের সরকারি সাহায্যপ্রাপ্ত স্কুলগুলিতে এবার তৈরি হবে সেফ হোম, এই সিদ্ধান্ত নিয়েছে রাজ্য সরকার। বিস্তারিত জেনে নেব, কথা বলবো আমাদের প্রতিনিধি কৃষ্ণেন্দু অধিকারীর সঙ্গে। কৃষ্ণেন্দু, কি জানা যাচ্ছে এ বিষয়ে?
দেখো, যতদিন যাচ্ছে লাফিয়ে লাফিয়ে বাড়ছে করোনা সংক্রমণের সংখ্যা এবং সেই প্রেক্ষাপটে রাজ্য সরকার নীতিগতভাবে সিদ্ধান্ত নিয়েছে যে রাজ্যের সরকারি সাহায্যপ্রাপ্ত বা সরকারি যত স্কুল আছে সেই স্কুলগুলোকে সেফ হোমের আওতায় এনে তাকে প্রস্তুতি রাখতে। তুমি জানো যে রাজ্যে প্রায় তেষট্টি হাজার চারশোটি স্কুল আছে, কিন্তু তার মধ্যে পঞ্চাশ হাজারের বেশি স্কুলই হচ্ছে প্রাইমারি। রাজ্য সরকার প্রাথমিকভাবে চাইছে যে আপার প্রাইমারি বা হাই স্কুল যেগুলো, অর্থাৎ ন হাজার বা তেরো হাজার সংখ্যায় হবে, সেই সমস্ত স্কুলগুলোকে সেফ হোমের আওতায় আনতে স্কুল শিক্ষা দপ্তর ইতিমধ্যেই স্কুল শিক্ষা দপ্তরের স্কুল শিক্ষা এডুকেশন সমস্ত জেলা শাসককে চিঠি পাঠিয়েছেন এবং চিঠি পাঠিয়ে বলেছেন যে সত্বর পদক্ষেপ নিতে। পদক্ষেপের আওতায় বলা হয়েছে যে সমস্ত স্কুলগুলোকে অবিলম্বে ফাঁকা করতে হবে। জানো তুমি, নির্বাচন গেছে, অনেক স্কুলেই সিআরপিএফ ছিল বা নির্বাচনের কাজেও ব্যবহৃত হয়েছে। সেই স্কুলগুলোকে ফাঁকা করার পাশাপাশি অবিলম্বে জীবাণুমুক্ত করতে হবে এবং তাড়াতাড়ি রিপোর্ট পাঠাতে হবে সরকারের কাছে। কারণ সরকার, যেটা সরকারি সূত্রে জানা যাচ্ছে, সরকার নীতিগতভাবে সিদ্ধান্ত নিয়েছে যেভাবে করোনা আক্রান্তের সংখ্যা বাড়ছে তাতে সেফ হোমের দরকার আছে এবং এই স্কুলগুলি যেহেতু এখন বন্ধ আছে, যেহেতু এখন স্কুল আগামী দিনেও বন্ধ থাকবে এমনটাই সরকার মনে করছে, সেক্ষেত্রে স্কুলগুলোকে যাতে সেফ হোম হিসেবে ব্যবহার করা যায় তার প্রস্তুতি পর্ব সেরে রাখারই পদক্ষেপ বলে মনে করছে সরকারি মহল। বৃষ্টি।
ধন্যবাদ কৃষ্ণেন্দু।
आप लोगों ने वीडियो देखा, वीडियो में जो बातें की गई है, जो हमारे गवर्नमेंट एडेड स्कूल्स है जिनका नंबर अराउंड टेन थाउजेंड के आसपास है, जो हमारा शिक्षा दफ्तर है वो डिसाइड कर रहा है कि इन स्कूल्स को अभी सेफ होम में कन्वर्ट कर देना चाहिए। सेफ होम क्या होता है? सेफ होम वो जगह होती है जहां पर कोविड के पेशेंट्स को रखा जाता है ताकि वो सेफ्टी, सिक्योरिटी और डिस्टेंस मेंटेन करके सोशल डिस्टेंस को मेंटेन कर पाए। आपको पता है कि सोशल डिस्टेंसिंग बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है कोविड से प्रिकॉशंस में। तो कोविड के प्रिकॉशंस के लिए ये जो एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है, इसे मेंटेन करने के लिए आपको पता है कि बाकी स्टेट जहां पर बहुत ज़्यादा लोग हैं, जैसे कि दिल्ली की बात करें तो वहां पर ऑलरेडी ये सारी चीज़ें बहुत पहले से इम्प्लीकेटेड, लेकिन बंगाल में ये चीज़ स्टार्ट नहीं हुई थी, यहाँ पर पॉपुलेशन उतनी हाई नहीं है, लेकिन आप जान रहे हैं कि अगर इस सिचुएशन में आकर गवर्नमेंट को सेफ होम में उसे कन्वर्ट करना पड़ रहा है तो हालात कितने बुरे की तरफ बढ़ रहे हैं। पर बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे कि सर ये डेथ रेट कम हो गए हैं और बहुत सारे बच्चों ने लिखा है, कमेंट में लिखा है कि सर ये नंबर्स कम हो रहे हैं तो एग्जाम होने वाला है। नहीं, नंबर्स कम हो रहे हैं, इसके पीछे बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। मे बी गवर्नमेंट डेटा सही तरीके से नहीं दिखा रही है। यहाँ मैं कोई ब्लेम गेम नहीं खेलना चाहता हूँ, पॉलिटिक्स नहीं करना चाहता हूँ, इसलिए डायरेक्टली बोलना चाहूँगा क्या जो डिटेल डिटेल्स आ रहे हैं उन डिटेल्स पे मत जाइए, उनमें से कुछ डिटेल्स हो सकते हैं कि मैनिपुलेटेड डिटेल्स हैं, तो प्लीज़ उन पर ना जाएं, समझिए, आपके आसपास के सिचुएशन देखिए, हालात देखिए। मैं बहुत लोगों को देख रहा हूं जो अपने अजीज है, जान पहचान के हैं, तो प्लीज़ आप लोग सेफ्टी सिक्योरिटी को पहले समझिए। सेफ होम अगर गवर्नमेंट अभी करना चाह रही है इस सिचुएशन पर आके, जहां पर आपको डेटाज में पता चल रहा है कि कम हो रहा है डेटा, तो समझ ही सकते हैं कि कौन सच है, कौन सही बात कर रहा है और सही चीज़ क्या है, फैक्ट्स को आप समझ सकते हैं। तो ये मेरा फर्स्ट पॉइंट था, I hope कि ये फर्स्ट पॉइंट मैंने क्लियर कर दिया। सेकंड, चलिए अब स्टार्ट करते हैं डिस्कशन अपने दूसरे पॉइंट पे। दूसरा पॉइंट था जहां पर यूनिफॉर्मिटी लॉ की बात की गई थी। तो इस यूनिफॉर्मिटी लॉ के बारे में मैंने कल वीडियो में कवर किया था, लेकिन शायद बच्चों को क्लियर नहीं हुआ है। बहुत सारे बच्चों ने मुझे फ़ोन करके पूछा है सर ये क्या है, क्या काम करेगा, कैसे फंक्शन करेगा, ये हम पे कैसे इफेक्ट करेगा। और बहुत सारे बच्चों ने ये कहा सर ये तो महाराष्ट्र में हो रहा है, इससे हम लोगों का क्या लेना देना। तो मैं ये सारी चीज़ें आपको कल भी मैंने समझाई थी, लेकिन शायद मैं आप लोगों को सही तरीके से समझा नहीं पाया था, इसलिए मैं आज फिर से कवर कर देता हूँ, ध्यान से सुनिए। देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि यूनिफॉर्मिटी के लॉ की ये जो पूरी सिचुएशंस क्रिएट हुआ है, ये कुछ इस तरह से हुआ है। महाराष्ट्र ने अपना एग्जामिनेशन टेंथ बोर्ड कैंसिल किया, इसके बाद कुछ लोगों ने वहां पर एक पीआईएल फाइल की है जिसमें उन्होंने लिखा है कि एग्जाम कैंसिल नहीं होना चाहिए। इसके अगेंस्ट ऑर्डर जो आई है वहां पर इन लोगों ने कहा, जो सुप्रीम हाई कोर्ट है, सुप्रीम सॉरी हाई कोर्ट जो है, हाई कोर्ट ने कहा है कि आप एक क्लियर रूल्स के साथ आए, किसी भी तरह की यूनिफॉर्म, किसी भी तरह की इनइक्वालिटी नहीं हो, किसी भी तरह का डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, सब लोगों के लिए सेम लॉ होना चाहिए। इस यूनिफॉर्मिटी की तरफ जो इशारा कर रहे हैं वो क्या चीज़ें की तरफ इशारा हो रहा है, ये तो टू the point written आया नहीं है, लेकिन जो पॉइंट्स हो सकते हैं वो कुछ इस तरह से हो सकते हैं कि अगर मैं बात करूं स्टेट के अंदर में कोई स्कूल चाहेगा कि मैं अभी इवैल्यूएशन जो करूंगा वहां पर मेरे इवैल्यूएशन का तरीका मैं सिर्फ बच्चों से असाइनमेंट ले लूँगा, कुछ कहेगा कि मैं किसी रिटर्न पेपर लूँगा। इस चीज़ को समझने के लिए मैं एग्जांपल देके समझाता हूँ। प्राइवेट स्कूल्स हमेशा अपना रिजल्ट मेंटेन करना चाहते हैं, तो प्राइवेट स्कूल क्या करेंगे, वो चाहेंगे कि मैं क्वेश्चन पेपर से एग्जाम लूँ, जिसमें क्या होगा कि वो ईजी क्वेश्चन पेपर देके वहाँ से अच्छा रिजल्ट इवेलुएट करना चाहेंगे। इस तरह की किसी डिस्क्रिमिनेशन से बचने के लिए या इस तरह की किसी डिस्क्रिमिनेशन में ना पड़े, इसीलिए हाईकोर्ट ने ये सिंपली ऑर्डर पास की है, यूनिफॉर्मिटी मेंटेन करो। अब इस यूनिफॉर्मिटी के मेंटेन करने के लिए स्टेट बोर्ड के पास पूरे राइट्स है कि वो अपने हिसाब से रूल्स बना सकते हैं, लेकिन सेंट्रल ने ऑलरेडी एक रूल बना दिया है, तो यूनिफॉर्मिटी बोल के हो सकता है हाईकोर्ट उसी की तरफ इंडिकेट कर रही है कि आप उसे फॉलो करो। तो मैं महाराष्ट्र की इस न्यूज़ को भी कवर कर रहा हूँ। अब सवाल उठता है कि अगर महाराष्ट्र में ऐसा हो रहा है, यूनिफॉर्मिटी आ रही है, और अगर महाराष्ट्र भी सीबीएसई को फॉलो करने चली जाती है तो इससे हमें क्या कॉन्सिक्वेंसेस होने वाला है, हम पर क्या इफेक्ट पड़ने वाला है? हम पर ये इफेक्ट पड़ेगा कि बहुत सारे स्टेट्स एग्जाम कैंसिल करके बैठे हुए हैं और उन्होंने अपना रूल डिफाइन अलग अलग तरीके से कर रखा हुआ है, वो कैसे रिजल्ट इवैल्यूएट करेंगे। हम लोगों ने कैंसिल नहीं किया तो हम लोग अगर सब लोग ही यूनिफॉर्मिटी के अंदर आ जाएंगे तो हमारे पास भी लगभग कैंसिलेशन करने के बाद का जो मेथड है वो क्लियर हो जाएगा। इसी मेथड की वजह से कहीं ना कहीं हमारा ये अब तक डिले होते हुए आ रहा है, तो वो चीज़ भी क्लियरिटी आने के बाद बहुत जल्दी इन्फॉर्मेशन आ जाएगा कि एग्जाम कैंसिल हो चुका है और ये होगा, ऐसे होगा रिजल्ट अनाउंसमेंट। मतलब अभी बहुत ज़रूरी है कि यूनिफॉर्मिटी चली आए और उसी यूनिफॉर्मिटी का ऑलरेडी ऑर्डर एक स्टेट में हाई कोर्ट ने दे रखा हुआ है और उम्मीद करते हैं अगर ये चीज़ सही रही, सुप्रीम कोर्ट में भी इसके अगेंस्ट बातें चल रही हैं, इसके अगेंस्ट मतलब हमारे फॉर्म में, मतलब हमारे फॉर्म में मतलब जो एग्जाम cancellation के फॉर्म में बातें कर रहे हैं उनके लिए ऑलरेडी फॉर्म में बातें चल रही हैं और वहाँ से भी पॉजिटिव न्यूज़ आने के चांसेस बहुत हाई है। मतलब जो मैं मुझे जितनी न्यूज़ मिल रही है उसके अकॉर्डिंग ये पाते हैं कि लगभग कन्फर्म है कि एग्ज़ाम कैंसिल हो रहा है। ओके, तो अगर यूनिफॉर्मिटी के रूल को, रूल को आप समझना चाहते हो तो बस यही सारी बातें हैं। सब लोगों से कहा जा रहा है आप कोई भी डिस्क्रिमिनेशन ना करें, कोई भी मतभेद ना रखें, कोई भी भेदभाव ना करें किसी को मार्क्स देने में, सबको लगभग सेम रूल के अंदर में रखा जाए। इससे क्या होगा, सब लोग इक्वल रहेंगे। और ऐसे भी सीबीएसई ने कह दिया है कि इस यूनिफॉर्मिटी के, सीबीएसई का अपना कहना है, यूनिफॉर्मिटी के बारे में उन्होंने बात नहीं की है क्योंकि सीबीएसई यूनिफॉर्मिटी के बारे में अभी तक कुछ भी रूल्स के साथ नहीं आई है। सीबीएसई अपने रूल्स के साथ चली आई है जिसमें उन्होंने साफ कह दिया है कि इवैल्यूएशन वो किस तरह से करेंगे और अगर कोई अपने मार्क्स से सेटिस्फाइड नहीं है तो वो बिल्कुल जब भी सिचुएशन सुधरेगा तब वो अपना एग्जाम देके अपना रिजल्ट इवैल्यूएट कर सकता है। ऐसा सिस्टम सीबीएसई में पहले से एग्जिस्ट करता है, लेकिन स्टेट बोर्ड में, स्पेशली हमारे स्टेट बोर्ड में नहीं है, तो हो सकता है कि इस साल स्पेशल रूल्स के साथ इसे भी इंट्रोड्यूस कर दिया जाए। उम्मीद करते हैं इन सारे न्यूज़ के बाद आप लोगों को सारी चीज़ें पॉजिटिव दिख रही होंगी। अब मैं आप लोगों को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट पर डिस्कशन करना चाहता हूं। एक बच्चे ने मुझे रिक्वेस्ट की थी कि सर एक मिथ आया, एक एक मैसेज आया हुआ है जो मेरे व्हाट्सएप पे बहुत तरह से आ रहा है, कह रहे हैं कि वेन्यू सेक्रेटरीज को कहा गया है कि वो अपने एरिया के लोकल पुलिस से मिले एग्जामिनेशन के कंसर्न से। ओके, अब इसके प्रूफ को जब मैंने पता करने की कोशिश की तो मैं जिन लोगों को जानता था उन लोगों से मैंने पूछा कि क्या सच में ऐसा कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन है? ऐसा कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है। और दूसरी बात, अगर ऐसा कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन होता, आप लोगों ने मतलब आप लोगों को मैं ये बता रहा हूँ कि जो बच्चे ने मुझे ये सेंड किया था उन्होंने बस मुझे एक व्हाट्सएप टेक्स्ट मैसेज सेंड किया था, कोई नोटिस नहीं। और इस तरह की चीज़ें कभी भी टेक्स्ट मैसेज में नहीं आती है, नोटिस में आती है। ओके, तो जिनके भी पास ऐसे न्यूज़ेस आए हुए हैं कि वेन्यू सेक्रेटरी को लिखा जा रहा है और मैं एग्ज़ाम का काउंसलर हूँ या कुछ भी ऐसी बातें आ रही हैं, वो फेक है, क्योंकि उसके पीछे ऑलवेज जब भी ऐसे न्यूज़ आते हैं उसके पीछे ज़रूरी होता है कि एक नोटिस बन के आए, किस डेट पे अनाउंस हुआ है, ये सारी चीज़ें लिखी हुई रहेंगी, किसने उसे साइन किया है। ऐसे कोई भी व्हाट्सएप टेक्स्ट में लिख के नहीं भेजता है कि हम एक ऑर्डर पास कर रहे हैं। तो इससे तो ये साफ क्लियर होता है कि वो बिल्कुल फेक है। व्हाट्सएप में लिखा हुआ टेक्स्ट कभी भी गवर्नमेंट सेंड नहीं करेगी। तो गवर्नमेंट के गवर्नमेंट की इस तरह के डेटा को अगर कोई शेयर कर रहा है कि गवर्नमेंट ने इस तरह का डेटा सेंड किया है तो एक्चुअली वो फेक डेटा है।
इससे आप लोगों को क्लैरिटी आ गई होगी। तो उम्मीद करते हैं कि इन तीनों चीज़ों के बाद आप लोगों के मन में और एक उम्मीद बढ़ी होगी। मुझे भी उम्मीद बहुत बढ़ी है और मैं आज के दिन को, वेडनेसडे को बहुत पॉजिटिवली देख रहा हूँ कि मुझे उम्मीद है कि आज एग्जामिनेशन cancellation का न्यूज़ जरूर आना चाहिए। इन केस एग्जामिनेशन cancellation का न्यूज़ आज नहीं आता है तो फिर कब तक आएगा, इस बारे में बच्चों के सवाल बहुत ज़्यादा हैं कि सर कब तक अनाउंसमेंट हो जाएगा। मैं भी यही सोच रहा हूँ क्योंकि आज का दिन मैंने लास्ट अपना एक्सपेक्ट किया हुआ एग्जाम cancellation के न्यूज़ के लिए। अगर आज नहीं आता है तो फिर कब तक आएगा वो तो मैं जब न्यूज़ को पढ़ूंगा, जब मुझे सारी चीज़ों के बारे में मैं पता करूँगा, जो भी सोर्सेज से इन्फॉर्मेशन आती हैं उनके बारे में पता करूँगा, तब जाके फाइनली कोई बात समझ में आएगी कि ओके शायद इन चीज़ों की वजह से। यहाँ पर बताऊँ आपको, स्टेट के जिस पॉलिटिकल प्रॉब्लम की बात मैं कल कर रहा था वो सिचुएशंस अभी तक सुधरे नहीं है, तो उसके वजह से हो सकता है स्टेट गवर्नमेंट अभी और डिले कर दे। कितना डिले करेगी मैं तो कुछ समझ नहीं पा रहा हूँ, लेकिन चांसेस है कि अगर यूनिफॉर्मिटी के लॉ के लिए जिसे वेडनेसडे के दिन महाराष्ट्र में बोला गया है वो अगर कहीं सक्सेसफुली सामने आ जाती है तो ये फिर थ्रू आउट हो जाएगा। और अगर कहीं सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर पास कर दिया कि सारे स्टेट को भी एग्जाम कैंसिल करना है तो बिल्कुल फिर किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सब कुछ एकदम पॉजिटिवली आ जाएगा। तो उम्मीद कीजिए पॉजिटिव चीज़ों के साथ जो बच्चे एग्जाम cancellation के फॉर्म में नहीं है, जो अगेंस्ट में है, क्या चाहते हैं कि एग्जाम हो, ऑफलाइन एग्जामिनेशन हो, उन बच्चों को मैं बस यही कहना चाहूँगा, आप समझ सकते हैं कि सेफ होम के अभी करना पड़ रहा है स्कूल्स को, यानी कि देश के हालात, स्टेट के हालात कितने बुरे होते हुए जा रहे हैं। इस कंडीशन में जहां कोविड पॉजिटिव को रखने की बात हो रही है वहां पर आप जाके एग्जाम देने के बारे में सोच रहे हैं। एक बार अपनी सेफ्टी के बारे में सोचिए। मेरा एक ही स्लोगन है, exam must but health first. तो मैं कहूँगा कि अगर आप लोगों को ज़रूरत है, सच में आप एग्जाम देना चाहते हैं, तो ज़रूर बोर्ड अगर ऐसे किसी रूल के साथ आती है कि हम इस साल एग्जाम नहीं लेंगे, हम आपको नेक्स्ट ईयर का चांस देंगे, तो आप भले एक ईयर का ईयर लॉस कर लो, लेकिन अपने हेल्थ पे कॉम्प्रोमाइज़ मत करो। यही मेरा रिक्वेस्ट होगा आप लोगों से जो एग्जाम के फॉर्म में है। और जो मैं एग्जाम cancellation के फॉर्म में बात कर रहे हैं, जैसे मैं अभी cancellation के फॉर्म में बात कर रहा हूँ, हमारा क्लियर है, एग्जाम कैंसिल कर दो। और बिल्कुल एग्जाम cancellation के बाद हमारा एकेडमिक सेशन हम लॉस नहीं करना चाहते हैं, हम रेगुलर अपने चीज़ों को कंटिन्यू करेंगे। आप देख रहे थे Ramadan Tutorial, मैं मोहम्मद शाहबाज आलम। मैंने कोशिश की आप लोगों को एग्जाम cancellation की इस न्यूज़ के बारे में जो मैंने थंबनेल दिया उसे जस्टिफाई करने की। मिलते हैं अगले वीडियो में, till then do take care.